नमस्ते, आज हम एक विशेष विषय Capillary Action के ऊपर एक रोचक प्रयोग करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं Capillary Action यानी कि केशिका क्रिया क्या है। केशिका क्रिया को एक संकीर्ण ट्यूब या फिर एक पतली ट्यूब या कोई महीन सामग्री में तरल के सहज प्रवाह के रूप में परिभाषित किया गया है। इसको होने के लिए गुरुत्वाकर्षण बल की आवश्यकता नहीं होती, वास्तव में ये गुरुत्वाकर्षण के विरोध में कार्य करता है। Capillary Action कोहेसिव फोर्स यानी कि वो बल जो liquid मॉलिक्यूल्स के बीच में लगता है और adhesive फोर्स यानी कि वो बल जो liquid मॉलिक्यूल या और ट्यूब मटेरियल के बीच में लगता है, उनके कॉम्बिनेशन के वजह से होता है। कोहेसिव और एडहेसिव दो तरह के इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेज हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। ये बल liquid को यानी कि तरल को ट्यूब में खींचने का काम करते हैं, पर इसके लिए capillary ट्यूब का महीन होना अनिवार्य है। जैसे कि हमने आपको दिखाया है यहाँ पे capillary ट्यूब देखिए कितनी महीन है, इसका डायमीटर कितना कम है। चलिए अब जानते हैं कि इस प्रयोग के लिए हमें किन-किन सामग्री की आवश्यकता होगी। हमें चाहिए होगा एक tissue paper, एक कटोरा रंगीन पानी से भरा हुआ और एक खाली कटोरा। तो अब हम बढ़ते हैं अपने प्रयोग की तरफ। सबसे पहले एक खाली कटोरा लें और एक रंगीन पानी से भरा हुआ कटोरा लें और उन दोनों को tissue paper की सहायता से कनेक्ट कर दें। जैसे कि हमने यहाँ पे एक रंगीन पानी से भरा हुआ कटोरा लिया, उसमें tissue paper को डाल दिया और tissue paper के दूसरे सिरे को खाली कटोरे से कनेक्ट कर दिया। देखिए पानी अब यहाँ से चलना स्टार्ट हो गया है। अब ध्यान से इस कलर्ड पानी का मूवमेंट देखें। देखिए ये जो पानी है ये भरे हुए कटोरे से खाली कटोरे में आना स्टार्ट हो गया है। ये है प्रयोग के विभिन्न चरण। पहले पानी थोड़ा आना स्टार्ट हुआ, फिर थोड़ा और आया और लास्ट में जाके कलर आया। इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें ये पता चलता है कि adhesive फोर्स जो कि पानी के मॉलिक्यूल्स और tissue paper के बीच में लग रहा था और adhesive फोर्स जो कलर और tissue paper के बीच में लग रहा था, वो दोनों अलग-अलग हैं। इसलिए पहले पानी आता है क्योंकि adhesive फोर्स यहाँ पे ज़्यादा है और उसके बाद कलर हमारा आया।
अब हमने इस प्रयोग से क्या सीखा? tissue paper में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जो केशिकाओं के रूप में कार्य करते हैं। पानी के अणुओं और कागज के तौलियों के अणुओं के बीच चिपकने वाला बल पानी को ऊपर खींचने के लिए काफ़ी है। इस प्रकार जब tissue paper को कप में भरे पानी के संपर्क में लाया जाता है तो केशिका क्रिया के कारण पानी इसके माध्यम से ऊपर उठता है और खाली कप को भरना शुरू कर देता है, जब तक कि पानी दोनों कपों में बराबर ना हो जाए। अब हम Capillary Action यानी कि केशिका क्रिया को कहाँ-कहाँ देखते हैं अपनी लाइफ में? जैसे कि जब हम मोमबत्ती जलाते हैं, लौ की गर्मी मोमबत्ती के मोम को पिघला देती है। पिघला हुआ मोम फिर केशिका क्रिया द्वारा बत्ती के माध्यम से ऊपर खींच लिया जाता है और आग को बनाए रखने और मोमबत्ती को जलाने के लिए आवश्यक ईंधन का काम करता है। Capillary Action यानी कि केशिका क्रिया हम पौधों में भी देखते हैं। वो सबसे आवश्यक प्रक्रियाओं में से एक है जो उन्हें जीवित रखने में मदद करती है। पौधों की जड़ें मिट्टी से केशिका क्रिया के माध्यम से पानी खींचती हैं और इसे पौधों के विभिन्न हिस्सों में पहुंचाती हैं। और हमारी कलम यानी कि पेन जो हम यूज़ करते हैं वो भी केशिका क्रिया का उपयोग करती है। Thanks for watching.